नमस्कार दोस्तों। दोस्तों champcash बिज़नेस में आपका स्वागत है। champcash का जो नया वर्जन आया है, जो शॉपिंग के साथ, बहुत ही आसान और बहुत ही अच्छा वर्जन है। इस वर्जन में क्या खूबियाँ और इसको कैसे यूज कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। इस वीडियो में मैं आपको champcash को किस तरह से आपको लॉगिन करना है, साइन अप किस तरह से करना है और चैलेंज तक किस तरह से पहुँचना है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। एक चीज और मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि अगर आपका फोन गुम हो जाता है और आप दूसरे फोन में अपना फोन champcash का अकाउंट कन्वर्ट करवाना चाहते हैं तो आप किस तरह से करेंगे। देखिए, पहले यूज करते हैं champcash में अकाउंट बनाना। अगर आप champcash का अकाउंट बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए, साइन अप विद champcash और साइन अप विद गूगल। अगर आपका गूगल पर जीमेल का अकाउंट बना हुआ है तो आप साइन अप विद गूगल भी कर सकते हैं। अगर जीमेल पे अकाउंट नहीं है तो आप साइन अप विद champcash कीजिएगा। अगर आपका फोन गुम हो गया है और आप अपना फोन दूसरे फोन में ट्रांसफर करना चाहते हैं, या आपको लगता है कि मेरी champcash में आईडी बनी हुई थी और मैं लॉग आउट हो चुका हूं, तो आप क्या करेंगे। यहां पर ऑप्शन दिया हुआ है चेंज डिवाइस या लॉगिन का, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद इससे अगली ही स्क्रीन पर आपका पासवर्ड और आपका रेफर आईडी champcash का मांगा जाएगा। जो भी आपका champcash का पासवर्ड है और जो आईडी आपको लगता है कि आप एक फोन से दूसरे फोन में शिफ्ट कराना चाहते हैं, वो यहाँ पर एज इट इज जैसे ही आप डालेंगे, सबमिट का बटन प्रेस करेंगे और उससे ही अगली स्क्रीन पर आपकी ईमेल आईडी पर और आपके मोबाइल फोन पर एक ओटीपी पिन आएगा। वो दोनों कोड एक जैसे ही होंगे। ईमेल से या मोबाइल से वो कोड उठाइए और आप यहाँ पर एंटर जैसे ही करेंगे आप लॉगिन हो जाएंगे। अब देखते हैं कि champcash में नया अकाउंट किस तरह से बनाना है। देखिए, अगर आप साइन अप विद गूगल करते हैं तो मोबाइल वेरिफिकेशन नहीं होगी आपकी, क्योंकि आपकी जीमेल से वेरिफिकेशन हो जाएगी। आइए मैं आपको दिखाता हूं किस तरह से। जैसे मैंने साइन अप विद गूगल पर क्लिक किया, मेरा अकाउंट यहां पर आ गया। इसको अब मैं सिलेक्ट करूंगा। इससे अगली स्क्रीन पर मेरी डिटेल, मेरा नाम और मेरी ईमेल आईडी अपने आप मेरे सामने आ जाएगी। देखिए, डिटेल और मेरी ईमेल आईडी अपने आप भर के आ गई है। इस ईमेल आईडी को मैं चेंज नहीं कर पाऊंगा, पर इस नाम को मैं चेंज कर सकता हूं। मैं अपना कोई भी एक पासवर्ड चूज कर सकता हूं। मिनिमम पांच से छह कैरेक्टर का पासवर्ड होना चाहिए। यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड, दोबारा से वही पासवर्ड डालना है। यहाँ पर आपको अपनी कंट्री सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, एक्सेप्ट पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको प्रोसीड, प्रोसीड का बटन दबाना है। आइए देखते हैं कैसे।
देखिए, अब मैं अपनी डिटेल सब फिल कर चुका हूँ और ये सारी डिटेल फिल करने के बाद मैं प्रोसीड का बटन दबाऊँगा। प्रोसीड का बटन दबाते ही यहाँ पर enter refer ID of sponsor के लिए आपको एक आईडी मांगी जाएगी। इस जगह को आपको बहुत ध्यान से आपको पार करना है। यहाँ पर आपका जो भी स्पॉन्सर है, जिसने आपको champcash के बारे में आप लोगों को बताया है, उस पर्सन से आप कांटेक्ट करेंगे और आप उनसे बोलेंगे कि आप अपनी champcash की रेफर आईडी बताइए। उस पर्सन की आपको यहाँ पर रेफर आईडी डाल के सबमिट करना है। देखिए, अभी हमने गूगल से साइन अप किया तो यहाँ रेफर आईडी डालने के बाद हमारे पास मोबाइल का ओटीपी पिन नहीं आएगा। पर अगर हमने साइन अप विद champcash किया होता तो वहाँ पर जब भी इस आईडी को सबमिट करेंगे तो हमें रेफर आईडी के लिए मांगा जाएगा और हमारे मोबाइल पर एक ओटीपी पिन आएगा। उस ओटीपी पिन को हमें champcash में डालना होगा, तभी हम रजिस्टर कर पाएँगे। पर जैसा कि अभी हमने गूगल से ही साइन अप किया है तो हमें कोई ओटीपी पिन नहीं आएगा। आइए अब देखते हैं कि आगे क्या करना है। देखिए दोस्तों, मैंने स्पॉन्सर आईडी डाल के सबमिट कर दिया है और उसके बाद अब मेरा चैलेंज शुरू हो जाएगा। चैलेंज के बारे में मैं आपको दूसरे वीडियो में बताऊँगा कि चैलेंज आपको किस तरह से कंप्लीट करना है। धन्यवाद दोस्तों।